नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ सूरज अग्रवाल और आप देख रहे हैं आपका प्यारा YouTube channel gardening is my passion का हिंदी वर्सन। दोस्तों, देसी गुलाब की कटिंग अगर लगाना चाहते हैं तो आप कैसे लगाएँ, किस सीजन में लगाएँ, ये सारे बात बताऊंगा, कैसे आप आसानी से ग्रो कर सकते हैं। और ये देसी गुलाब की खुशबू कुछ अलग है, बहुत शानदार खुशबू आती है। और एक एक पौधे में देखिए कितने कितने सारे फूल खिलते हैं और कलियां देखिए कितनी सारी कलियां आती है। तो अगर आप इंग्लिश रोज़ गुलाब नहीं उगा सक रहे, कोई प्रॉब्लम है आपके पास इंग्लिश रोज़ गुलाब नहीं मिल रहा है या फिर प्राइसेस बहुत ज़्यादा है, तो आप देसी गुलाब लगा के आप अपना शौक़ पूरा कर सकते हैं। और इसकी जो कटिंग है, इसका प्रोपागेशन बहुत ईजी है। और मैं आपको बताऊं कि ये जनवरी, फरवरी, मार्च, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर पूरी साल आप कोई भी टाइम चाहें इसकी कटिंग लगा सकते हैं। इसमें कोई खर्चा नहीं है, ना कोई हार्मोन का पाउडर का यूज करना है, कुछ नहीं करना है। बहुत आसान सा तरीका बताता हूँ मैं आपको, दिखाता हूँ कि आप इस तरह की थोड़ी मोटी कटिंग लीजिए, पतली कटिंग भी लग जाती है लेकिन मोटी कटिंग लेंगे तो आपके लिए जो पौधा जो है ग्रो करना बहुत आसान होगा। नीचे से मैं काट लेता हूँ, ये एक टहनी ये काट लेता हूँ और इसका जो ऊपर वाला पोर्शन थोड़ा सा इसको मैं काट कर हटा देता हूँ इस तरह से देखिए। और इसको मैं ग्रो करके दिखाऊंगा आपको और ये बहुत आसान है। और दूसरा मैं एक और एक टहनी लेता हूँ यहाँ से, जो अच्छी टहनी है, इधर से देखता हूँ, ये लेता हूँ मैं। कटर आपका अच्छा होना चाहिए, कटर अच्छा होगा तो आपके लिए ग्रो करना अच्छा रहेगा।
दोस्तों टहनियों का हम ड्रेसिंग कर लिया, अनवांटेड चीज़ें पत्ते काट दिए हैं। और ये देखिए कांटे जो है नीचे की तरफ होना चाहिए, क्योंकि जब आप बिठाएंगे कांटे देखिए नीचे की तरफ होगा तो नीचे की तरफ से रूट होना ज़रूरी है। और ये देखिए बालू ले रहे हैं, बालू या बजरी, इसको रेत भी कहते हैं, ये नदी की बालू है और या फिर बजरी जो कंस्ट्रक्शन साइड में आती है, इसको दो तीन बार अच्छी तरह से धो के इसमें करीब तीन इंच तक नीचे गड़ा दें। और ये देखिए नीचे स्लैंटिंग कर दिया है ताकि इसमें से रूटिंग आसानी से हो सके। इस तरह से रखने के बाद आप इसमें पानी डाल दें, इसमें पानी अच्छी तरह से दे दें। पानी देने के बाद क्या करना है, आपको एक प्लास्टिक से ढकना है। प्लास्टिक से ढकने के लिए ताकि इसमें हर बार प्लास्टिक का टच नहीं हो, चार ठो बांस की तख्ती ले लिया मैंने, चारों तरफ लगा दिया ताकि ये प्लास्टिक है, ये जो कटिंग है आपके कटिंग के साथ प्लास्टिक का टच नहीं हो, नहीं तो क्या होगा पौधे ग्रो होने में, कटिंग ग्रो होने में दिक्कत होगी। अब क्या करता हूँ, ये जो प्लास्टिक कैरी बैग है इसको चारों ओर से इसको ढक देता हूँ ताकि इसके इंटेंसिव केयर यूनिट बन सके इसका अच्छी तरह से। और करीब एक से डेढ़ महीने में बिल्कुल आपकी रूटिंग हो जाती है। और आप देखेंगे एक से डेढ़ महीने बाद टाइम टू टाइम दो चार दिन बाद बाद आपको थोड़ा थोड़ा पानी स्प्रिंकल करना है और सेमी शेड में रख देना है। उसके बाद पंद्रह दिन बाद इसको हम प्लास्टिक को हटा देंगे जब कल्ले फूटेंगे। दोस्तों ये दो महीना पहले हमने लगाया था, ये देखिए मैंने रिजल्ट दिखाता हूँ आपको। ये थोड़ा हिल गया, थोड़ा पानी हर दिन पानी देने से। अब क्या करेंगे, ये देखिए यहाँ पर फूल भी आया हुआ था एक तो। और इसको हम आप निकालेंगे, ध्यान दें जब आपके पूरी टहनियाँ नए नए ब्रांच आए तभी आप खोलें, दो एक कल्ले फूटे तब आपको नहीं निकालना है। जब देखे पूरा ब्रांच तैयार हो रहा है तभी खोलें। और इसको हम निकालते हैं। अब इसको रूटिंग करके मैं दिखाता हूँ कि रीच कितना है। देखिए अब मैं दिखाता हूँ आपको, देखिए ये देखिए रूट्स, क्या रूट्स हुई है, ये देखिए क्या शानदार रूट्स है, पूरे दोनों कटिंग हुई है, क्या शानदार कटिंग हुई है। और ये देखिए मैं आपको थोड़ा सा नज़दीक से दिखाता हूँ, बहुत शानदार रूटिंग है। करीब दो महीने में रूटिंग है, आपको एक से डेढ़ महीने में रूटिंग हो जाती है। और थोड़ा मैं पानी में डाल के इसकी जो बालू है इसको हटा के मैं थोड़ा दिखाता हूँ इसका प्योर रूटिंग, क्या शानदार रूटिंग है। ये देखिए ये है रूटिंग। और ये कोई भी हार्मोन मैंने प्रयोग नहीं किया है, कुछ भी ट्रीटमेंट नहीं किया है, सिर्फ बालू में सेमी शेड में रख दिया था हल्की धूप में, और जहाँ पर आपको दो चार दिन बाद बाद सिर्फ पानी देना है। इसमें कोई भी रूटिंग हार्मोन पाउडर या और कुछ नहीं यूज किया है। अब क्या करते हैं, इसको हम बिठा देते हैं गमले में। और इसके लिए हमने लिया है सेवेंटी परसेंट गार्डन सॉइल और थर्टी परसेंट कॉम्पोस्ट, कोई भी कॉम्पोस्ट, वर्मी कॉम्पोस्ट, काउडंग कॉम्पोस्ट कुछ भी हो, थोड़ा से मिला के पाँच इंच के गमले में है हम इसको ट्रांसप्लांट करते हैं। छोटे गमले में पहले ट्रांसप्लांट करें, इसको ग्रोथ हो जाए, दो महीने बाद आप चाहे तो आठ इंच के गमले में या दस इंच के गमले में ट्रांसप्लांट कर सकते हैं, ताकि इसकी रूटिंग जो है प्रॉपर रूटिंग हमारी हो जाए। ये बालू में हुई थी, मिट्टी के रूटिंग पूरा रूट बॉल बनना है ताकि आपका प्लांट बहुत फास्ट ग्रो करे। तो इस तरह से मैं आपको जो दिखा रहा हूँ, इस तरह से आप इसको प्लांट में पौधे में बिठाएं, उसके बाद देने के बाद पानी दें, उसके बाद दो महीने करीब इसी गमले में रखें, दस दिन आप सेमी शेड में रखें, दस दिन बाद आप इसको बिल्कुल धूप में निकाल दें। और ये सर्दी की धूप में ये बहुत तेज़ी से प्लांट का ग्रोथ होगा, क्योंकि इसमें थोड़ा खाद भी है और इसमें थोड़ा पानी डाल देते हैं और सेमी शेड में रख देते हैं। और करीब पंद्रह दिन, दस दिन, पंद्रह दिन बाद हम, हम इसको बिल्कुल धूप में निकालेंगे और करीब दो महीने बाद हम आठ इंच के गमले में ट्रांसप्लांट कर देंगे और आपका पौधा बिल्कुल तैयार है सर्दी भर और सारी साल आपको फिर मिलते रहेंगे। तो दोस्तों ये रहा पूरा तकनीक। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया। पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल में नया है तो ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब करें। ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।